So hey guys again welcome to our stock analysis video. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे अपन स्टॉक के बारे में, कुछ स्टॉक के एनालिसिस करके बताने वाला हूं कि आने वाले दिनों के अंदर वो स्टॉक कहां पर मूव करने वाला है और दोस्तों कौन से लेवल पर आप बाय और सेल कर पाओगे। सबसे पहला स्टॉक यहां पर देखेंगे HDFC Bank है। एच डी एफ सी के डेली चार्ट लगा रखा है और डेली चार्ट के ऊपर देखेंगे यहाँ पर एक कंटिन्यू मार्केट इसमें अपसाइड जा रहा है HDFC Bank. अब दोस्तों यहाँ पर एक बुलिश कैंडल बनी है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट लेवल है, अगर इसी लेवल को ब्रेक करता है, इस कैंडल के ऊपर क्लोजिंग मिली है, यानी कि दोस्तों 1650 के ऊपर कंटिन्यू रहता है ये, तो अपन यहाँ पर बुलिश ही रहेंगे। कोई भी डाउन साइड के लिए अपन ट्रेड करना प्रेफर नहीं करेंगे और ज़्यादा यहाँ पर कोई मोमेंटम दिख नहीं रहा है, तो अगर 1600 के ऊपर निकलता है, बाकी दोस्तों अब 1700 के ऊपर ही अपने को एक अच्छा मोमेंटम इसमें देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर नज़र बना के रखेगा एच डी एफ सी के अंदर। चलिए अभी देख लेते हैं रिलायंस को। रिलायंस यहाँ पर देखेंगे एक अच्छी फॉर्मेशन के साथ चल रहा है। यहाँ पर देखेंगे डाउन अप साइड निकला, फिर दोस्तों डाउन साइड आया, फिर slow and steady up side निकला है। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे एक हैमर कैंडल टाइप कैंडल बनी है और पॉजिटिव कैंडल बनी है। अब इसी के लो का ऐसे लगाकर आप डेली चार्ट के ऊपर इसका हाई क्रॉस करने के साथ ट्रेड कर सकते हैं और यह लेवल आपको पहला मिल सकता है पच्चीस सौ, पच्चीस सौ बीस का। उसके बाद दोस्तों आप कंटिन्यू अप साइड में ट्रेड कर सकते हैं, एक मोमेंटम आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप नज़र दे लगा के रख सकते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर रिलायंस कंटिन्यू आपको अपसाइड जाता हुआ दिखाई दे सकता है और एक मोमेंटम रिलायंस में आपको मिल सकता है। अगला स्टॉक देखते हैं ICICI Bank देखेंगे। ये सारे के सारे fin Nifty, H D F, fin Nifty, bank Nifty और निफ्टी के कंपोनेंट्स हैं, तो इनके ऊपर डेफिनेटली आप ध्यान रखेंगे। ICICI Bank देखेंगे यहाँ पर कुछ कर नहीं रहा है, यहाँ पर टाइम पास कर रहा है। ये रेंज, रेंज देखेंगे, इसी रेंज के अंदर यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। देखेंगे जब भी ये डाउन साइड से अप साइड आया तो ये रेंज बनाकर अप साइड में निकला है, रेंज बनाकर अप साइड में निकला है, या फिर डाउन साइड में निकला है, यहाँ पर रेंज बना के, तो यहाँ पर रेंज बनी हुई है। इस रेंज को कंसोलिडेट करने के बाद जिस साइड में निकलेगा एक मोमेंटम आपको उस साइड में देखने को मिलेगा। तो ICICI Bank में कोई ज़्यादा बाइंग के लिए है नहीं, बट जब तक 900 के ऊपर है तब तक बाइंग के लिए ही सोचेंगे। एस बी आई Bank देखेंगे तो वो भी एक रेंज बना रहा है, कोई भी ज़्यादा मोमेंटम नहीं दे रहा है, इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों इस रेंज को जैसे ही ब्रेक करेगा एक मोमेंटम ज़रूर से देखने को मिलेगा, तो नज़र बना के रखिए डेली चार्ट के ऊपर। बाकी दोस्तों 50 मिनट के चार्ट के ऊपर छोटे मोटे ट्रेड मिलते हैं तो आप लीजिएगा, बाकी वेट एंड वॉच मोड में रहिए। एक्सिस बैंक में देखेंगे एक अच्छा ब्रेकआउट मिला है। एक्सिस बैंक में देखेंगे ये जो लेवल था ये एक ब्रेकआउट लेवल था, इस लेवल से ब्रेकआउट मिला है। अब यहाँ पर ये कंटिन्यू आता है या फिर एक रीटेस्ट मिलता है, यहाँ पर एक नेगेटिव कैंडल बनने दीजिए या फिर इसी के हाई के ऊपर ट्रेड करने लगे तो यहाँ पर अपने को एक मोमेंटम मिल सकता है। बट दोस्तों ये देखेंगे 910 और 900 का 911 का एक यहाँ पर एक एज रेजिस्टेंस भी है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अप साइड में निकलता है तो कंटिन्यू अपन अप साइड में जाएंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ से देखेंगे अपन डाउन साइड में आए, इसको ब्रेक किया एक बार, दो बार, यहाँ पर तीसरी बार में ब्रेक किया, चौथी बार में ब्रेक करके डाउन साइड में आए और यही एक रेजिस्टेंस है, इसी के पास हमें आके क्लोजिंग मिली है लास्ट डे की। अब इसको ब्रेकआउट देता है तो एक अच्छा मोमेंटम कंटिन्यू आपको और भी मिल सकता है, तो यहाँ पर नज़र बना के रखेंगे एक्सिस बैंक के अंदर। कोटक बैंक के अंदर देखते हैं, कोटक बैंक तो कोई ज़्यादा बड़ा मूव कर ही नहीं रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, कोई ज़्यादा slow and steady up side में जा रहा है, बट दोस्तों कोई मोमेंटम अच्छा नहीं कर रहा है यहाँ पर देखेंगे तो। उसके बाद दोस्तों अगला स्टॉक देखेंगे इन्फिस इन्फोसिस गिरावट के बाद कोई खास मोमेंटम है नहीं, गिरावट ही दिखा रहा है छोटी मोटी और कंसोलिडेट कर रहा है, कोई मोमेंटम है नहीं इसी रेंज के अंदर कुछ पॉइंटों के साथ ही यहाँ पर कोई मेरा कोई व्यू है नहीं इसमें। HDFC देखेंगे, HDFC में ठीक है अच्छा मोमेंटम आ रहा है, बट अब इस लेवल से ये थोड़ा सा अब 2800 के लेवल को क्रॉस करेगा तभी बाइंग के लिए सोचेंगे, अदरवाइज यहाँ पर थोड़ा वेट करेंगे। 2800 के लेवल के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो यहाँ पर अपन बाइंग करेंगे HDFC को। TCS को देखेंगे, TCS देखेंगे तो ठीक है, यहाँ से थोड़ा सा एक मोमेंट रिटेस्ट किया है इसने। अब रिटेस्ट के बाद दोस्तों ये वापस इसी कैंडल का हाई क्रॉस करता है तो यहाँ पर बाइंग के लिए अपन ट्रेड कर सकते हैं। और अपन बाइंग करेंगे कौन से लेवल के बाद, यहाँ पर 3385 के ऊपर बाइंग करने के सोचेंगे, 3385 के ऊपर या फिर थ्री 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 हंड्रेड या फिर 3300 के ऊपर बाइंग करने की सोचेंगे TCS को। विप्रो को देखेंगे, विप्रो भी एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है, यहाँ पर रेगुलर डाउन साइड में आया है बट दोस्तों रिटेस्ट ले रहा है। इस हाई को क्रॉस करने के साथ बाइंग करेंगे या फिर इस कैंडल को क्रॉस के साथ रिस्की ट्रेडर ट्रेड कर सकते हैं, इसका लो का ऐसे लगाकर और यहाँ पर बाइंग करके ये क्रॉस करने के साथ अपन कंटिन्यू अप साइड में ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पर आप नज़र बना के रख सकते हैं। बाकी आ, मिलेंगे मंडे के सेशन में अपन लाइव सेशन में, लाइव सेशन में साथ में ट्रेड करेंगे निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी में और स्टॉक के अंदर। तो सिंपल सा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। एंड अभी तक आपने हमारा कोई भी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक मिल जाएगी, Premium group का भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बाकी दोस्तों Video देखने के लिए thank you. Video अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Video में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। Thank you so much for watching this video.